दोस्तों, अगर आपने भी एक फेसबुक पेज बनाया हुआ है और उस फेसबुक पेज से अर्निंग करना चाहते हो, आपको भी पता होगा एक फेसबुक पेज का जो मोनेटाइजेशन क्राइटेरिया वो क्या होता है। पाँच हज़ार फॉलोअर्स और सिक्सटी थाउजेंड मिनट व्यूज रिसेंट पिछले दो महीने में। ये इतना कोई ज़्यादा बड़ा टारगेट नहीं होता, लेकिन दोस्तों फिर भी इसको पूरा करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, बहुत एफर्ट करने पड़ते हैं।
बात तो सही है। <laughs> दौड़ा।
तो आज के इस वीडियो में यही बताऊंगा, अगर आपका ये मोनेटाइजेशन क्राइटेरिया पूरा हो जाता है और अगर आप, मैं मेनली बात करने वाला हूं जो कॉपी पेस्ट पे काम करते हैं, जो कॉपी करके और पेस्ट करके अपलोड करते हैं वीडियोज अपने फेसबुक पेज पे, तो दोस्तों इस वीडियो को प्लीज ध्यान से देखना और सुनना। अब मैं जो तीन बातें बताने वाला हूँ, अगर दोस्तों आपका ये मोनेटाइजेशन क्राइटेरिया पूरा हो जाता है और अब आप सोचते हो कि हम इसको फेसबुक के मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करें, रिव्यू में भेजें। अब रिव्यू में भेजने से पहले बहुत सारे क्रिएटर्स इतनी गलती करते हैं, उनकी सारी करी कराई मेहनत पे पानी फिर जाता है और फेसबुक आपके उस पेज को रिजेक्ट कर देता है, मोनेटाइज नहीं करता। तो अब मेरी तीन बातें ध्यान से सुनिए, मैं वन बाय वन आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। सबसे पहली चीज, अगर कभी भी आप कॉपी पेस्ट पे काम करते हो और फेसबुक पेज का जैसे आपका मोनेटाइजेशन क्राइटेरिया पूरा हो जाता है और उसको अप्लाई करते हो, अप्लाई करने से पहले अब सुनो, सबसे पहले उसमें आपको करना क्या है, अप्लाई करने से पहले उसमें कम से कम भी दस पंद्रह कंटेंट आपके खुद के होने चाहिए, ओरिजिनल कंटेंट। ओरिजिनल कंटेंट का मतलब ये है कुछ भी आप उसमें आपका फेस दिखना चाहिए, अपनी वॉइस आनी चाहिए। ओरिजिनल कंटेंट इस तरीके से बना सकते हो जैसे हम व्लॉग बनाते हैं यार, किसी चीज के बारे में भी बता सकते हो, कोई मंदिर है या कुछ भी एक्स वाई जेड, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। पांच दस कंटेंट ओरिजिनल आपके होने चाहिए अगर आप टोटली ही कॉपी पेस्ट पे काम करते हो। और दूसरी चीज इसमें आपको क्या करनी है, रिव्यू में भेजने से पहले आपने जितने भी कॉपी करके पेस्ट करके वीडियोज अपलोड किए थे दोस्तों, उनको सारों को डिलीट कर देना, उसमें से एक भी वीडियो आपको नहीं रखना, उसमें सिर्फ और सिर्फ आपको पांच एक्टिव वीडियोज कम से कम बता रहा हूं, ये तो आपके होने ही चाहिए उस फेसबुक पेज के ऊपर। अब आप ये मत सोचना कि आपने जैसे मान लो ये वीडियोस डिलीट कर दिए कॉपी करके जो पेस्ट किए थे, इससे आपका वॉच टाइम कम हो जाएगा या आपके फॉलोअर्स कम हो जाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा दोस्तों। ये सिर्फ यूट्यूब पे होता है, अगर इस तरीके से कर देते हैं वीडियो डिलीट तो वहां पे उसका वॉच टाइम काउंट नहीं होता, लेकिन फेसबुक के ऊपर ये नहीं है। ये चीज मैंने आपकी नॉलेज के लिए बता दी। फ्रेंड्स, इसमें थोड़ी ध्यान से सुनो, जो लास्ट के जो इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपको बताने वाला हूँ, इसमें जो और इंपॉर्टेंट चीज होती है वो क्या करती है, ये सोने पे सुहागे वाली बात हो जाएगी अगर आप इस चीज को फॉलो करोगे। मोनेटाइजेशन में अप्लाई करने से पहले आपको जो भी आपका फेसबुक पेज है मोनेटाइजेशन करने अप्लाई करने से पहले उसको आपको कम से कम भी उसके ऊपर आठ दस वीडियो आपको इस तरीके से करने हैं अपने लाइव स्ट्रीम करके। लाइव स्ट्रीम का मतलब यही होता है, उसमें आपको लाइव आना पड़ेगा, अपना फेस दिखाना पड़ेगा और आपकी वॉइस आनी चाहिए। इस तरीके से करके करोगे अप्लाई आप फेसबुक को मोनेटाइजेशन के लिए, तो दोस्तों मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहा हूं आपके फेसबुक पेज को फेसबुक बहुत इजीली मोनेटाइज कर देगा और कभी भी रिजेक्ट नहीं करेगा। और इसमें अब सुनते जाओ, जो इसमें टॉप मोस्ट लास्ट चीज है जिसके बारे में शायद बहुत सारों को पता भी होगा और बहुत सारों को नहीं पता होगा। अब चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे। ये दो सेटिंग आपको हमेशा देखनी है फेसबुक पेज को Monetization Apply करने से पहले।
बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। देखो दोस्तों, चलते हैं सीधे मोबाइल की स्क्रीन पे। ये देखिए, मैं अपने फेसबुक पेज के अंदर बताता हूँ। जैसे मैं फेसबुक पे क्लिक करता हूँ, यार ये चीज़ें आपको फिर बाद में बहुत ज़्यादा दुख देगी, इनको अभी से आप सीख लो कैसे सही करते हो और कैसे नहीं। ये देखो, जैसे इस पर क्लिक किया, ये आप लोगों के जितने भी पेज दिखाई देंगे यहाँ पे जो आपने बना रखे हैं, मैंने तीन चार पेज यहाँ पे बना रखे हैं। मैं एग्जाम्पल के लिए जैसे इस पेज को सेलेक्ट कर लिया। अब देखो दोस्तों, आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पे ये थ्री डॉट का, सिंपल इस पे क्लिक करते हैं और अब आप देखिए ये सेटिंग का ऑप्शन, ये राइट कॉर्नर में जैसे ही सेटिंग्स पे क्लिक किया, यार बहुत सारे इसको अप्लाई करने से पहले इस चीज पे ध्यान ही नहीं देते। ये देखो मैं बताता हूं आपको, पेज सेटिंग्स पे क्लिक करते हैं जो सबसे टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज होती है वो यही होती है जो बहुत सारों को नहीं पता। इसमें आपको ऑप्शन दिख रहे होंगे यहाँ पे पेज स्टेटस और पेज रिकमेंडेशन। अगर दोस्तों आप इनको नहीं करोगे तो सही बता रहा हूं, अगर आप अप्लाई कर भी दोगे तो फेसबुक उसको मोनेटाइज नहीं करता है, रिजेक्ट कर देता है और वो रीजन भी नहीं बताता किस वजह से उस पेज को रिजेक्ट किया। ये देखो, ये हमेशा जैसे उस पर क्लिक किया, ये पेज रिकमेंडेशन, ये आपको बिल्कुल चेक करनी है अप्लाई करने से पहले, इसको बहुत ध्यान से देखना आपका पेज रिकमेंड हो रहा है कि नहीं। अब मैं जैसे आपको देख रहा हूँ पेज स्टेटस पे क्लिक करता हूँ, अगर यहाँ पे दोस्तों आपके पेज पे इस तरीके से है, page has no issues, community standard violations, कोई वॉयलेट नहीं हो रही, कोई जो कम्युनिटी गाइडलाइंस है, इसमें दिख रहा होगा good news no violations to, अगर इस तरीके से है तो दोस्तों कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अब आप इसमें देख सकते हो पेज इज रिकमेंडेबल और इजिली टू मोनेटाइज, ये खुद बोल रहा है कि आपका पेज रिकमेंडेबल है और बहुत इजीली एलिजिबल टू मोनेटाइज है। इसमें ये चीज आप जाके देखो, अगर आपके पेज रिकमेंड नहीं हो रहा इस तरीके से वहां पे नहीं है, तो दोस्तों आपके चाहे कितने ही फॉलोअर्स हो और आपने चाहे उसके ऊपर कितने ही वीडियोज अपलोड कर रखे हो, मैं गारंटी दे रहा हूं इस बात की, अगर यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है तो आपका फेसबुक पेज कभी भी मोनेटाइज नहीं होगा, आप फेसबुक पेज से कभी भी अर्निंग नहीं कर सकते। अब मेरी बातें थोड़ी ध्यान से सुनो, मैं आपको बताता हूं अगर रियली में आपको फेसबुक पेज से अर्निंग करनी है, मैं दो तीन चार पॉइंट जो मैंने बताया उनको जल्दी जल्दी रिपीट कर देता हूं। अगर आप दोस्तों कॉपी पेस्ट पे काम करते हो फेसबुक पेज पर उससे अर्निंग करना चाहते हो, तो सबसे पहले चीज उसमें यह ध्यान रखना कि उसके ऊपर आपके अप्लाई करने से पहले, Monetization Apply करने से पहले उसके खुद के ओरिजिनल कंटेंट आपके अपलोड रहने चाहिए उसके ऊपर। और एक चीज मैं आपको सजेस्ट करूंगा यार, जैसे आप कॉपी पेस्ट पे काम करते हो तो बीच बीच में उसमें दो चार पांच कंटेंट अपने ओरिजिनल भी अपलोड कर दिया करो। किसी चीज के बारे में बता के ओरिजिनल कंटेंट क्या है, उसमें आपकी वॉइस आनी चाहिए, आपका फेस दिखना चाहिए, ये चीज बहुत ज्यादा जरूरी होती है। और दूसरी चीज इसमें यही है, अप्लाई करने से पहले आप जितने भी आपने कॉपी करके पेस्ट वीडियोस अपलोड किए थे, चाहे मूवी की क्लिप्स है, चाहे रील्स है, कुछ भी, उनको सभी को डिलीट कर दो। ऐसा डिलीट करने से ना आपका वॉच टाइम कम होगा ना फॉलोअर्स कम होंगे। और अब इसमें जो और इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने बताई है, हमेशा आपको अप्लाई करने से पहले, Monetization Apply करने से पहले उसमें आपको पांच छह वीडियो लाइव स्ट्रीम आके उसके ऊपर अपलोड करने, आपको लाइव करना है अपने फेसबुक पेज से। अब बहुत सारे क्या होते हैं, लाइव करते हैं उसमें अपना फेस नहीं दिखाते, सिर्फ अपनी आवाज आवाज में कोई भी वीडियो बना के किसी के बारे में बता के और अपलोड कर देते। ये लाइव स्ट्रीम दोस्तों ये नहीं होती, जो एक्चुअल लाइव स्ट्रीम होती है वो ये होती है, उसमें आपका फेस दिखना चाहिए और आपकी वॉइस दिखनी चाहिए, वॉइस सुनाई देनी चाहिए, वो होता है एक्चुअल लाइव स्ट्रीम। आपका फेस दिखना बहुत ज्यादा जरूरी होता है, तो ही दोस्तों फेसबुक को लगता है कि आपका ओरिजिनल कंटेंट है और आप अपने ओरिजिनल कंटेंट अपलोड करते हो।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
इस तरीके से आप करके चलोगे। और जो लास्ट चीज जो मैंने बताई है वो पेज रिकमेंडेशन वाली, इस चीज को तो कंफर्म आप करके ही चलना, अदरवाइज चाहे आपके कितने ही फॉलोअर्स हो, कितने ही वॉच टाइम हो, मैं गारंटी दे रहा हूं दोस्तों फेसबुक पेज आपका रिजेक्ट होने के चांसेस पूरे से पूरे रहेंगे। क्योंकि इस तरीके से अगर आप वहां चेक नहीं करोगे और आपने अप्लाई कर दिया और फिर वहां उस पर कोई प्रॉब्लम हुई तो इस फेसबुक उसको एक मिनट में रिजेक्ट कर देगा। और आपको पता है इसमें सबसे बड़ी चीज क्या होती है, अगर इस तरीके से हुआ जैसे आपका फेसबुक पेज रिजेक्ट हो गया तो यार फेसबुक बताता और नहीं है कि किस वजह से उनने रिजेक्ट किया आपके पेज को, वहां कोई आपके पास नोटिफिकेशन, कोई मैसेज नहीं आता।
क्या बोला तूने?
सिंपल यही लिखा जाता है Facebook has demonetise your Facebook page और रिजेक्टेड योर फेसबुक पेज। वहां पे कोई रीजन आपको पता भी नहीं चलेगा हमारा फेसबुक पेज क्यों रिजेक्ट हुआ है क्यों नहीं। तो ये जो लास्ट चीज जो मैंने बताया पेज रिकमेंडेशन वाली, इसको आप 100% चेक करके चलना अप्लाई करने से पहले। ये चार पांच चीजें दोस्तों आपको फॉलो करनी होगी, अदरवाइज आपकी सारी मेहनत बेकार जाएगी और फिर बाद में आपके पास पछताने के अलावा कुछ नहीं होगा। फ्रेंड्स अब यही कह रहा हूं जाते जाते, अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। फ्रेंड्स मिलते हैं किसी अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए सीखते रहिए, ध्यान रखिए, बेस्ट ऑफ लक।